गगनचुंबी इमारतें, world class hotels and restaurants, man made islands, unforgettable night life और अल्ट्रा मॉडल lifestyle से भरे dubai शहर में हर कोई रहना चाहता है। सोशल मीडिया पर dubai के lifestyle की पिक्चर्स एंड videos देखकर लगता है कि वाह क्या लाइफ है, इससे परफेक्ट एंड बेटर लाइफ तो हो ही नहीं सकती है इस दुनिया में। लेकिन आइए जानते हैं आज हम dubai की सच्चाई के बारे में। dubai uae के सात शहरों में से एक है और इस कंट्री का सबसे अमीर शहर भी है। ऑयल कंट्री होने के बावजूद भी आज uae दुनिया की टॉप डेट कंट्रीज का हिस्सा बन चुकी है। यानी कि अब uae भी अभी उधारी की जिंदगी जी रहा है। गोल्ड और ऑयल के बिजनेस में बादशाह होने के बावजूद भी uae कर्ज में डूबा हुआ है और इसकी वजह साफ है, uae के कम इनकम सोर्सेज और बेहद ही ज्यादा महंगे शौक। uae ने dubai में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए बहुत सारे स्काई स्क्रैपर्स बनाए, तो ये ऊंची ऊंची इमारतें पैसों की बर्बादी के अलावा और कुछ भी नहीं है। उन्नीस सौ सत्तर तक dubai में एक भी स्काई स्क्रैपर्स नहीं था और आज यहां बहत्तर स्काई स्क्रैपर्स हैं। हांगकांग और न्यूयॉर्क जैसे शहरों के स्काई स्क्रैपर्स को विजन मॉडल बनाकर अरब कंट्रीज ने भी dubai को स्काई स्क्रैपर से एकदम भर दिया। अब ये सोचे बिना कि क्या इसकी जरूरत भी है या फिर बस बना दो। हांगकांग के पास तो जमीन की कमी है, इसीलिए उसने ये गगनचुंबी इमारतें लगाई। लेकिन dubai dubai ने तो अपने शौक और स्टेटस का दिखावा करने के लिए ये सारी गगनचुंबी इमारतें खड़ी कर दी, एक के बाद एक, बैक टू बैक। टूरिज्म के नाम पर बनाए गए ये स्काई स्क्रैपर्स बाहर से देखने में तो बहुत ही खूबसूरत नजर आते हैं, लेकिन अंदर अंदर क्या, अंदर से तो एकदम बिल्कुल वॉइड हैं, यानी कि खाली पड़े हुए हैं। चलिए दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा की ही बात कर लेते हैं। तो ये दिखावे से ज्यादा और कुछ है ही नहीं। एक पॉइंट छह बिलियन डॉलर्स में बनी इस बिल्डिंग की उम्र सिर्फ सौ साल है और हर साल इसकी मेंटेनेंस में अरबों रुपए का खर्चा होता है। इस बिल्डिंग को बनाने में ग्लास और स्टील का भरपूर इस्तेमाल हुआ है और गर्म इलाके के लिए ये एनवायरमेंट डिजास्टर है, क्योंकि ग्लास की बिल्डिंग होगी तो कूलिंग की भी ज्यादा जरूरत होगी और बिल्डिंग को कूल रखने के लिए एयर कंडीशनर की ज्यादा जरूरत होगी, उससे एनवायरमेंट में बहुत असर होता है। dubai जैसी जगह पर यह प्रॉब्लम और भी बढ़ जाती है और पर्यावरण के बारे में सोचता कौन है। अल्ट्रा मॉडर्न सिटी होने के बावजूद भी dubai में आज तक प्रॉपर सीवेज सिस्टम डेवलप नहीं किया जा सका। अगर सिटी के सीवेज सिस्टम की रोज सफाई ना की जाए तो ये ओवरफ्लो होकर सड़कों पर भी आ सकता है, क्योंकि यहाँ के स्काई स्क्रैपर्स के एक्सटीरियर पर ही सारा पैसा खर्च कर दिया जाता है, जिसकी वजह से इंटीरियर के लिए पैसा बचता ही नहीं है और आम लोग इन स्काई स्क्रैपर्स में घर अफोर्ड ही नहीं कर सकते, ये इतने महंगे होते हैं। इसीलिए यहाँ के ज्यादातर स्काई स्क्रैपर्स खाली ही पड़े हैं। dubai के मैन मेड आइलैंड्स भी फेक हैं। पिछले बीस सालों में dubai ने तीन मैन मेड आइलैंड्स बनवाए हैं। First Palm Jumeirah, second Deira island और थर्ड पाम जबल अली।
और ये man made islands social media पर बहुत ही खूबसूरत नजर आते हैं, लेकिन उन्हें बनाना अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने से ज्यादा और कुछ भी नहीं है। dubai के पाम जुमेरा आइलैंड की ही बात करें तो दो हज़ार एक में ये बनना शुरू हुआ था, लेकिन तेईस सालों के बाद भी ये अंडर कंस्ट्रक्टेड ही है। डेरा आइलैंड और पाम जबल अली का भी कुछ ऐसा ही हाल है। और ये तो बिना सोचे समझे अपने स्टेटस को मेंटेन करने के लिए इन पर पैसों को पानी की तरह बहाते हैं, वो भी तब जब uae का रियल स्टेट बिजनेस डूबा हुआ है और ये आइलैंड भी पूरी तरह से खाली पड़े हैं। दो हज़ार नौ में dubai अपने इन्हीं बेवजह के प्रोजेक्ट्स की वजह से फाइनेंशियल क्राइसिस से भी गुजरा था। पैसों की कमी की वजह से उस समय इन्होंने प्रोजेक्ट्स को कुछ समय के लिए रोक दिया था। स्लेव सिटी, dubai की आधी से ज्यादा जनता गरीबी में जी रही है। असल में dubai में सिर्फ दो ही तरह के लोग रहते हैं, फर्स्ट रिच और सेकंड स्लेव। सीधी बात है, मतलब पहले हैं अमीर और दूसरे हैं गुलाम। dubai की सिर्फ ग्यारह प्रतिशत पॉपुलेशन ही अमीर आती है और बाकी की नवासी प्रतिशत पॉपुलेशन माइग्रेंट वर्कर्स हैं, जिनमें से ज्यादातर वर्कर्स साउथ एशिया से हैं, मतलब भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल से यहाँ पर लाए गए हैं। यहाँ वर्कर्स को एक स्लेव की तरह ट्रीट किया जाता है। वर्कर्स को यहाँ पर अच्छी सैलरी का झांसा देकर लाया जाता है, पर यहाँ आने के बाद वर्कर्स को पता चलता है कि ओ तेरी, हम तो आके फंस गए। यस, क्योंकि dubai के ना lifestyle के मुकाबले उन्हें मिलने वाली सैलरी जो है ना वो सिर्फ चिल्लर होती है, उससे ज्यादा और कुछ भी नहीं होता है। और वर्कर्स काम छोड़कर भाग न जाएं, इसके लिए उनसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाए जाते हैं। अगर वर्कर्स वापस अपने देश में लौटना चाहे तो ये सब तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक उसका मालिक या फिर कंपनी उसे इजाजत ना दे, क्योंकि कंपनियां वर्कर्स के पासपोर्ट उनकी ज्वाइनिंग के दिन ही जब्त कर लेती हैं। अब बताओ कहां जाओगे? यस दोस्तों, dubai में नब्बे लाख से भी ज्यादा माइग्रेंट वर्कर्स हैं और ये वर्कर्स किचन जितने छोटे से कमरे में आठ से दस लोग एक साथ रहने को मजबूर हैं। और यहाँ महिला वर्कर्स के साथ तो पुरुषों से भी ज्यादा बुरा व्यवहार होता है। यहाँ महिलाओं को घरों में चौबीस घंटे काम करने पर मजबूर किया जाता है और कई केसेस में तो महिला को जबरन प्रोस्टिट्यूशन में धकेल दिया जाता है। यहाँ पर प्रोस्टिट्यूशन इलीगल है, लेकिन हाँ, टूरिस्ट को खुश करने के लिए यहाँ के होटल्स और बार्स में खुलकर प्रोस्टिट्यूशन को बढ़ावा दिया जाता है और टूरिस्ट के लिए लीगल हो वैसे ट्रीट किया जाता है। यहाँ के लोग टूरिस्ट से बदतमीजी या फिर झगड़ा करते शायद ही कभी नजर आएंगे, लेकिन वर्कर्स के साथ इनका व्यवहार बहुत ही ज्यादा बुरा होता है। दोस्तों, dubai दुनिया के उन देशों में भी शामिल है जहां रेगुलरली सबसे ज्यादा चालीस प्रतिशत खाना वेस्ट किया जाता है। यही नहीं, रमजान के दिनों में ये फूड वेस्टेज पचपन प्रतिशत तक पहुंच जाता है। पर यह सब यहाँ आने वाले टूरिस्ट को नजर नहीं आता, क्योंकि उनके सामने एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही लग्जरी cars, लैम्बोर्गिनी में पेट्रोलिंग करती हुई पुलिस, गुची, ज़ारा और अरमानी जैसे लग्जरी lifestyle के शोरूम्स और बुर्ज खलीफा जैसी ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स और द बुर्ज अल अरब जैसे सेवन स्टार होटल ही नजर आते हैं। dubai ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ड्रग्स और प्रोस्टिट्यूशन जैसे बिजनेस में वैसे तो uae में ह्यूमन ट्रैफिकिंग और प्रोस्टिट्यूशन के खिलाफ बहुत स्ट्रिक्ट लॉज हैं और यहाँ एडल्ट्स के अलावा माइनर्स भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग का शिकार होते हैं। पर इसके बारे में आपको यहाँ ना तो अखबारों में पता चलेगा और ना ही कभी न्यूज़ चैनल में सुनने को मिलेगा। uae के कानून के मुताबिक यहाँ की प्रेस कभी भी रॉयल फैमिली या फिर गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज नहीं कर सकती है और ना ही उनके फैसलों पर उंगली उठा सकती है। इसीलिए dubai के स्काई स्क्रैपर्स, मॉल्स, बिल्डिंग्स सब कुछ टॉप क्लास हो सकता है, लेकिन यहाँ के लोगों की जो लाइफ है ना वो टॉप क्लास नहीं है। और dubai की इस डार्क साइड पर आपकी क्या राय है, नीचे comment सेक्शन में comment करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.